दोस्तों इंटर सिटी यूज में बैक्स की गियर शिफ्टिंग प्रॉब्लम से परिशान होने से बसने के लिए लोग स्कूटर्स लेते हैं और उनमें से भी कुछ स्कूटर की परिशान होने के कारण लोग बड़या परफॉमेंस वाले स्कूटर लेना चाहते हैं तो आज हम गियर फ्री, टेंशन फ्री और बड़या परफॉमेंस वाले सेवन बैस्ट वन टॉन्टिफाइफ सीसी के स्कूटर्स का वीडियो आपके लिए लेकर आए हैं जिसमें हम आपको इन स्कूटर्स के इंजन, इनके फीचर्स और इनके प्राइस के बारे में बताने व नमबर साथ पर है TVS Jupiter 125 दोस्तों TVS कमपनी के तरफ से आने वाले ये पॉपलर और शांदार स्कूटर है, इसका 110cc इंजन वेरिंट भी कमपनी आफर करती है अब बात करें इसके इंजन स्पेसिकेशन की तो 124.8cc का BS6 इंजन इसमें आता है जो 8.3 PS की पावर और 10.5 Nm का टॉक जनरेट करता है और 90 km पर आर की टॉप स्पीड इसको देता है इसमें 50 km पर लिटर का क्लेम माइलेज और 33 लिटर का अंडर सीट स्टोरेज भी मिल जाता है तीन वेरियंट्स और चार कलर आप्शन के साथ ये स्कूटर मार्केट में अवेलिबल है इसके फीचर्स के अगर बात करें तो इंटिग्रेटर चार्जिंग पोर्ड, डिस्टेंस टू एम्टी, लोब वल्टेज इंडिकेटर, हेलमेट रिमाइंडर, एक्टरनल फ्यूल फीलिंग जैसे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं इसके बेस वीरिट की स्टार्टिंग एक्ट्रो रूम प्राइस, 81,000 रुपीज है नमबर चैपर है TVS and टॉर्क TVS के तरफ से आने वाले ये एकदम एडवांस और फ्यूचरिस्टिक स्कूटर है जो फर्स्ट इन क्लास परफॉमेंस और राइड क्वालिटी ओफर करता है बात करें इसके इंजन की तो 124.8cc का BS6 इंजन इसमें मिलता है TVS and टॉर्क में 5 variants और 12 different color options देखने को मिल जाते हैं इसमें added features के अगर हम बात करें तो लास्ट पार्क location assist, voice assist function, smartphone connectivity, start-stop function, engine kill switch, fully digital console जैसे features भी इसमें मिल जाते हैं इसके base variant की starting extra price 79,000 रुपीज है नमबर पांच पर है Suzuki Axis ये scooter Suzuki की तरफ से most fun to ride है और साथ ही best in class features और performance rider को offer करता है 124cc का air cool fuel inject BS6 engine इसमें आता है जो 8.7 PS की power और 10 newton meter का torque generate करता है और 92 km per hour की top speed इसे offer करता है 48 km तक का claimed mileage और 22 liter का under seat storage ये scooter offer करता है Suzuki Axis 6 variants और 17 different color options में available है Bluetooth enabled digital console, engine start stop switch, external fuel lid, USB charging socket, smartphone connectivity जैसे features भी इसमें मिल जाते है इसके base variant की starting extra price 77,000 रुपीज है नमबर 4 पर है Hero Mestro Age 125 Hero की तरफ से आने वाले इस scooter का 110cc model भी आता है जो 9.12 PS का power और 10.4 newton meter का torque generate करता है और ये engine 90 km per hour की top speed इसे scooter को offer करता है इसमें around 45 km per liter तक का mileage company claim करती है और 20 liter का under seat storage भी मिल जाता है इस scooter में 4 variants और 6 different colors देखने को मिल जाते है इसमें added features की अगर बात करें तो fully digital speedometer, sidestand engine cutoff, mobile charger and boot light, LED projector headlamps, Bluetooth connectivity ज़े से शांदार features भी इसमें मिल जाते है इसके base variant की starting extra room price 77,000 रुपीज है नमबर 3 पर है Honda Activa 125 दोस्तों, Honda के ये popular scooter 110cc के साथ 125cc variant में भी offer किया जाता है इंडिया में scooter users अगर उनका favorite scooter पुझा जाए तो आदे से भी जादा लोग Activa का नाम लेंगे तो आएए जानते हैं कि इस scooter में ऐसा क्या special मिलता है इसमें 123.97cc का fuel injected BS6 engine आता है जो 8.1 bhp की power और 10.3 newton meter का torque generate करता है और 85 km per hour की top speed से provide करता है Honda Activa 125 का claimed mileage around 45-50 km per liter का है और 80 liter का under seat storage भी इसमें मिल जाता है अब इसका mileage तो अच्छा है लेकिन under seat storage बाकी scooter के comparison में थोड़ा कम है इसके 3 variants और 6 color options market में available है side stand engine cut-off, intelligent digital analog, extended fuel filler cab, front glove box, multifunction switch unit जैसे feature इसमें डाले गए है अब बात करें इसके price की तो इसके base variant के starting extra price 77,000 रुपीज है नबर दो पर है Yama Fasino 125 दोस्तो वैसे तो Yama की तरफ से और भी कुछ 125 CC के scooters available हैं लेकिन उनकी cost थोड़ी जादा होने पर हमने इस list में सिर्फ Fasino को रखा है Fasino एक premium looking scooter है जो अपनी unique appearance और sleek design के लिए जाना जाता है 125 CC का air cool fuel inject BS6 engine इसमें आता है जो 8.2 PS की power और 10.3 Nm का torque generate करता है ये engine 85 km पर आर की decent top speed इस scooter को offer करता है इस scooter में 50 km पर लीटर तक का claim mileage और 21 लीटर का बड़ी under seat storage भी मिल जाता है mileage और storage zone में ये scooter best है इसमें 4 variants और 9 different color options भी available है इसमें added features के अगर हम बात करें तो digital meter console, automatic start stop system, smart motor generator, side stand engine cut off, multifunction key switch जैसे features भी इसमें मिल जाते हैं तो looks और features में भी scooter कहीं भी पीछे नहीं है इसकी starting extra room price 76,000 रुपीज है नंबर एक पर है hero destiny 125 hero की तरफ से आने वाले इस scooter में बड़िया performance, mileage और comfort वो सब कुछ मिल जाता है जो एक customer scooter से expect करता है इसके engine specifications के अगर बात करें तो इसमें 124.6 cc का air cool fuel inject BS6 engine मिलता है जो 9 bhp की power और 10.4 newton meter का torque generate करता है 85 km per hour की top speed वी सी scooter में मिल जाती है company अपने इस scooter पर 45 km per later का mileage claim करती है और ये scooter तीन variants और 7 different color options के साथ market में available है इसमें मिलने वाले कुछ features के अगर हम बात करें तो इसमें idle start stop system, semi digital instrument cluster, mobile charging port, external fuel filler cap, last park location जैसे बहतरीन features भी offer किये गए है इसके base variant की starting actual price 71,000 रुपीज है power and performance पसंद करने वाले customers इन 7 best scooters में से कोई भी एक tension free होकर choose कर सकते है vehicles की ऐसी confusion और tension free choices के लिए इस channel को subscribe करके जूट जाईए ओट experts के साथ आपको आपके time और पैसे का पूरा वर्त यहां मिलेगा वीडियो को अपना time देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों अगर वीडियो आपको पसंद आया तो इस वीडियो को please like कीजिए और अपने दोस्तों के साथ जरूर शेर कीजिए तो आज का साथ यहीं तक कदा दोस्तों फिर मिलेंगे अगले वीडियो में तब तक के लिए जय हिन जय भारत